दोस्तों, आप सभी को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Volcanoes और उनकी लोकेशंस के बारे में, और साथ ही में हम बात करेंगे उनसे जुड़े कुछ लैंडफॉर्म्स के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है शुभम और स्वागत करता हूं आप सभी का the Swot Stuff पर। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Volcano आखिर होता क्या है। तो Volcano एक वेंट होता है, पाइप की तरह होता है, एक ओपनिंग होती है जिसके थ्रू हीटेड मटेरियल निकलता है, जिसमें बहुत सारे वाटर, गैसेस, लिक्विड लावा और रॉक फ्रैगमेंट्स वगैरह होते हैं। और ये मेनली एस्थेनोस्फेयर से निकलता है, जो कि हमारा क्रस्ट और अपर मैंटल का पार्ट है एस्थेनोस्फेयर। उसके बाद वॉल्केनिसिटी क्या होती है? वॉल्केनिसिटी जो होती है वो इसी प्रोसेस को, जो लावा निकलने के प्रोसेस को हम वॉल्केनिसिटी बोलते हैं। अब हम जानते हैं कि लावा कितने टाइप का होता है। तो लावा दो टाइप का होता है मेनली, Basic Lava और acidic Lava. जो Basic Lava होता है ये बहुत ज़्यादा फ्लूइड होता है, बहुत, क्योंकि बहुत ज़्यादा हॉट होता है, हॉटेस्ट लावा होता है, इसी वजह से बहुत ज़्यादा ये फ्लूइड होता है और जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा एक्सप्लोसिव नहीं होता है, बहुत क्वाइटली जो है ये फ्लो करता है और बहुत फ्लैटेंड Volcanoes बनाता है, बहुत हाई राइज Volcanoes नहीं बनाता है। ऑन द अदर हैंड जब acidic Lava होता है वो बहुत ज़्यादा विस्कस होता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा हाई राइज Volcanoes बनाता है और बहुत ज़्यादा वायलेंट होता है, वॉल्केनिक बॉम्ब्स वगैरह इसमें फॉर्म होते हैं acidic Lava में। और जो Basic Lava होता है वो मैग्नीशियम और आयरन में रिच होता है, जबकि acidic Lava जो होता है उसमें सिलिका कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो अब हम जान लेते हैं Volcanoes की क्लासिफिकेशन के बारे में। पहला, on the basis of mode of eruption, एक एक्सप्लोसिव टाइप, दूसरा फिशर टाइप। तो एक्सप्लोसिव टाइप में मेनली मैंने अभी बताया था कि acidic टाइप के जो है Volcanoes आएंगे। For example Saint Helens, Saint Helens जो कि हमारा नॉर्थ वेस्ट यूएसए में पड़ता है। और दूसरा फिशर टाइप के, जो कि हमारे साइलेंटली फ्लो करते हैं, बहुत ज़्यादा acidic नहीं, बेसिक, अ, जो है उसमें से लावा निकलता है और स्लो इरप्शंस होता है, जो कि मेनली हमारे हवाईयन आइलैंड में पाए जाते हैं। और दूसरे टाइप का जो क्लासिफिकेशन है that is periodicity of eruption. पहला एक्टिव Volcanoes क्या, क्या होते हैं, जो कि हमारे फ्रीक्वेंटली इरप्ट होते हैं। फॉर एग्जांपल माउंट एटना और माउंट स्ट्रोम्बोली, ये दोनों ही हमारे इटली में पाए जाते हैं। दूसरा डॉर्मेंट Volcanoes, जो कि पहले इरप्ट हुए हैं but show sign of possible eruption in future, अभी फ्यूचर में इरप्शन होने की पॉसिबिलिटी है, वो अभी डॉर्मेंट होते हैं, जैसे माउंट विसुवियस जो कि इटली में पाया जाता है। थर्ड टाइप के होते हैं एक्सटिंक्ट, जो कि अब इरप्ट भी नहीं हो रहे हैं और इन फ्यूचर उनके इरप्ट होने के चांसेस भी नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल शिप रॉक, जो कि हमारा यूएसए में पाया जाता है।
अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि इंडिया का कौन सा ऐसा वॉल्केनो है जो कि एक्टिव वॉल्केनो है। तो अब हम बात करेंगे Volcanoes से बने हुए लैंडफॉर्म्स के बारे में। तो सबसे पहले टाइप के होते हैं extrusive landforms, जो कि हमारे अर्थ सरफेस पे बनते हैं, सरफेस के ऊपर बनते हैं। और दूसरे टाइप के होते हैं जो कि अर्थ क्रस्ट में ही बनते हैं, उनको intrusive landforms बोलते हैं, जो कि Volcanoes से बनते हैं, वो हम आगे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम extrusive landforms के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहला टाइप है सिंडर और ash cone. They are form due to accumulation of loose particles around the vent. ये जो पाइप है, जो वेंट होता है, इसके अराउंड जो लूज पार्टिकल्स इकट्ठा होते हैं वही जो है वो cinder cones को बनाते हैं। अब cinder cones क्योंकि ये बहुत ज़्यादा acidic होता है, विस्कस लावा जो है फ्लो करता है, इस वजह से बहुत दूर तक फ्लो नहीं करता है और हाई राइज जो है वो कोन बनाते हैं ये। दूसरे टाइप के होते हैं composite कोन्स। इसमें क्या होता है कि एक स्पेसिफिक जो है कैरेक्टरिस्टिक है कि इसमें ऑल्टरनेट लेयर्स होती हैं लावा और फ्रैगमेंटेड मटेरियल की, जहां पे लावा जो है वो एक सीमेंटिंग मटेरियल की तरह काम करता है, इसको बोलते हैं composite volcano. तीसरे टाइप के हैं shield volcanoes. ये बहुत ज़्यादा जो है फ्लूइड लावा होता है। अब जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि अगर फ्लूइड लावा है तो बहुत दूर तक फ्लो करेगा और जिसकी वजह से जो आ, हमारा लैंडफॉर्म बनेगा वो बहुत ज़्यादा फ्लैट होगा, बहुत ज़्यादा हाई राइज नहीं होगा। तो फोर्थ टाइप के होते हैं क्रेटर्स। ये हमारा बेसिकली डिप्रेशंस, डिप्रेशंस होते हैं वॉल्केनिक वेंट में। जो ये हमारा अभी पाइप होता है उसमें जो है ये ऊपर डिप्रेशन की तरह बन जाते हैं, सर्कुलर डिप्रेशंस बन जाते हैं, और इन्हीं के एक्सटेंडेड फॉर्म को जब और गहरा हो जाता है उन्हीं को caldera बोलते हैं। और जब डिप्रेशन है तो ऑब्वियस सी बात है इसमें आके कभी अगर बारिश वगैरह हुई है कहीं से भी आके अगर वाटर कलेक्ट होता है तो यही जो है एक लेक की तरह बन जाते हैं, जिनको crater लेक्स या caldera लेक्स बोलते हैं। फिफ्थ टाइप के होते हैं हमारे flood basalt provinces, जिसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है हमारा डेक्कन ट्रैप, जो कि इंडिया में है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में मेनली पाए जाते हैं। ये भी हमारे बहुत ही ज़्यादा फ्लूइड लावा से बने होते हैं और इसी की वजह से बहुत दूर तक इनका जो फ्लो होता है, हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर तक इनका जो है फ्लो होता है मैग्मा का। तो अब हम जान लेते हैं intrusive landforms के बारे में। Intrusive landforms जो होते हैं वो मेनली सारे के सारे अर्थ क्रस्ट के अंदर ही जो है कूल, कूल हो जाते हैं और उसके बाद सॉलिडिफाई हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे batholith क्या होते हैं। बैथोलिथ्स जो होते हैं ये हमारे डोम शेप्ड फीचर होते हैं, जो कि हम यहाँ नीचे देख सकते हैं। Batholith ये सबसे बेस जो रॉक है उसको बोलते हैं batholith. उसके बाद हम जानते हैं लैकोलिथ्स क्या होते हैं। लैकोलिथ्स जो होते हैं हमारे मशरूम या डोम शेप के होते हैं, आप यहाँ पे मैप ये डायग्राम में देख सकते हैं। उसके बाद हमारे आते हैं फैकोलिथ्स। फैकोलिथ्स जो होते हैं वो हमारे मेनली एंटीक्लाइन और सिंक्लाइंस के फॉर्म में, ये डायग्राम में आप देख सकते हैं, उस फॉर्म में पाए जाते हैं। उसके बाद हमारे आते हैं लैपोलिथ। लैपोलिथ जो है वो हमारे सॉसर शेप में जो है वो हॉरिजॉन्टली बेडेड landforms होते हैं। उसके बाद सिल्स और शीट्स। सिल्स जो है वो हमारे थोड़े थिक जो होते हैं उनको बोलते हैं, और ये भी हॉरिजॉन्टली बेडेड होते हैं। और जो शीट्स होते हैं वो सिल्स से थोड़ा सा थिन होते हैं, उनको हम शीट्स बोलते हैं। उसके बाद आते हैं हमारे डाइक्स। डाइक्स जो होते हैं वो सॉलिडिफाई होते हैं, उसके बाद ये वर्टिकली मेनली जो उनका जो बेस रॉक होगा उससे वर्टिकली जो है वो अलाइन होते हैं, जैसे ये डाइक्स आप देख सकते हैं। तो अब हम जान लेते हैं कि Volcanoes की मेनली लोकेशन कहाँ है, सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में हमारे ग्लोब पे डिस्ट्रीब्यूशन इनका कहाँ पे पाया जाता है। तो जैसे कि हमने अर्थक्वेक वाले वीडियो में देखा था कि जो अर्थक्वेक्स हैं वो मेनली वीकर जोन्स में, जो दो प्लेट्स होती हैं प्लेट के इंटरैक्शन जोन पे जो है वो मेनली अर्थक्वेक होते थे, जो इंटरैक्शन होता दो प्लेट के बीच में। और यहाँ पे भी सेम, जहाँ पे प्लेट्स इंटरैक्ट करती हैं मेनली वीकर जोन्स में, वहाँ पे जो है Volcanoes ज़्यादा पाए जाते हैं। तो पहली मेन जो बेल्ट है वो है हमारी circum Pacific belt. यहाँ पे हमें मेनली जो है acidic Lava देखने को मिलेगा, और क्योंकि यहाँ पे acidic Lava होता है इसी वजह से यहाँ पे बहुत सारे हाई राइज Volcanoes देखने को मिलते हैं, जैसे कोटोपैक्सी जो कि हमारा एंडीज Volcanoes के एंडीज में पाया जाता है, दूसरा हमारा फूजियामा जो कि जापान में है, हमारा रेनियर, सेंट हेलेंस, ये सारे के सारे हाई राइज वाले हैं, मेनली जो है वो acidic Lava इनमें से निकलता है। तो हमारी दूसरी वॉल्केनिक बेल्ट है मिड कॉन्टिनेंटल बेल्ट, जो कि हमारे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट और यूरेशिया के बीच में पाई जाती है। इसमें मेनली स्ट्रॉम्बोली, विसुवियस, इटना ऐसे वॉल्केनिक माउंटेन्स पाए जाते हैं। थर्ड टाइप है मिड अटलांटिक बेल्ट, जो कि हमारी मेनली अटलांटिक ओशन के बीच में जो है ये बेल्ट पाई जाती है, और मेनली इसमें फिशर टाइप इरप्शन होता है। इसका मतलब है कि Basic Lava निकलता है, और आइसलैंड जो है वो हमारा इसका पार्ट है, इसी एस शेप्ड जो ये वॉल्केनिक बेल्ट है उसका पार्ट है। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। Thank you so much for watching this video. Once again happy new year to all of you.